एक्सल में एक बहुत मेजर प्रॉब्लम यह है कि कभी-कभी हम जो है प्रिंट करते हैं डेटा को तो जो यह आपको टॉप वाला आपको हैडिंग दिखाई दे रहा है इसे फिल्टर लगा हुआ मैं इसे आठाता हूँ तो यह टॉप में जो आपको heading दिखाई देना है वो heading हर page में print होके नहीं आए अगर मैं इसे preview करके दिखा हूँ print preview तो यहां पे देखेंगे तो मैं इसको scroll करता हूँ तो यह heading है सिर्फ एक page पे आ रहा है हर page पे नहीं आए अब आप चाहते हैं कि यह जो title है यह title आपका हर page पे आए तो इसके लिए हम क्या करेंगे तो title प्रिंट करने के लिए सबसे पहले हम जाएंगे page layout page layout में जाने के बाद से यहां पर option में जाएगा print title का print title पर click करके आपको क्या repeat करना है तो मुझे एक row repeat करना है row जिस row को तो मैं row यहां पर mention कर दोगा आप click करेंगे तो row select हो जाएगा अब वो row आपका select हो गया और आप okay कर देंगे अब इसको जैसे ही आप print करेंगे मैं preview में दिखा हूँ तो आपको हर page पे पेज 2 हो गया, page 3 हो गया, page 4 हो गया हर page पे आपको heading मिलेगा तो आप print title की use से हर एक page पे heading लगा सकते हैं थैंक्स पर वचिए मैं हूँ दिखेश, मैं बतारा हूँ आपको absolute good thing, thank you, bye bye